महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव से पहले राज ठाकरे ने अपने बेटे अमित ठाकरे को चुनावी जंग में शामिल कर दिया है। उम्मीदवार के तौर पर उनके नाम का घोषणा हुआ है क्षेत्र से और अमित ठाकरे की चुनौतीपूर्ण देखा जाए तो राजनीतिक शुरुआत होने वाली है उद्धव ठाकरे के उम्मीदवार के विपरीत में उनके खड़े होने से। ऐसे में महाराष्ट्र राजनीति में सवाल उठा है नया, क्या उद्धव ठाकरे और राज ठाकरे आएँगे फिर एक साथ? दो भाइयों के बीच रिश्ते में सालों पुरानी दरारों को क्या हम देख पाएँगे अब खत्म होते हुए? क्या इंतजार हो चुका है अब खत्म? क्या ये इम्तिहान खत्म हो चुका है उद्धव राज के बीच झगड़ों का? 18 साल पहले जो हुआ और जिससे अलग हो गए थे दोनों भाइयों के रास्ते, इस पर हम बात कर लेते हैं। जी हाँ जी हाँ, आपको बताना चाहेंगे हमारी इस रिपोर्ट में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना यानी कि mns के नेता बाला नंदगांवकर ने राज ठाकरे और उद्धव ठाकरे को लेकर ये बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूं कि मनसे और शिवसेना दोनों साथ आ जाएं। बाला नंदगांवकर ने कहा कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं दोनों को साथ लाने की कोशिश जरूर करूंगा, चाहे इसकी परिणाम भी मुझे कुछ झेलना पड़े। गौर हो कि बाब, बाला नंदगांवकर मुंबई की शिवडी सीट से मनसे के उम्मीदवार के रूप में चुनावी मैदान में है। मनसे की ओर से उन्होंने इच्छा जाहिर की है और राज ठाकरे को इससे आपत्ति नहीं है। उद्धव के साथ तो जरूर वो आ सकते हैं। बाबा बाला नंदगांवकर के इस बयान के बाद महाराष्ट्र की राजनीति में सियासी घमासान और छिड़ गई है। दोनों भाई साथ आएंगे ये सोच नहीं पा रहे हैं लोग, लेकिन जानने की कोशिश कुछ लोगों की जरूरत है कि ऐसा क्या हुआ कि इस दोनों भाइयों के बीच की दूरियां अचानक से मिटती हुई नजर आ रही है। जो रिश्ता उन्नीस सौ पंचानवे से ही दूरियों का शिकार हो रहा है, उस रिश्ते में क्यों आ रही है फिर से जान। यहाँ आप सबको बताना चाहेंगे हमारी इस रिपोर्ट में शिवसेना, बाल ठाकरे की शिवसेना में अचानक से बहुत कुछ बदलने लगे थे जब साल उन्नीस सौ पंचानवे में उद्धव अपने पिता की पार्टी शिवसेना में सक्रिय होने लगे। पार्टी के कामकाज की देखभाल भी शुरू किया। बाला साहब ठाकरे अपने बेटे का कद बढ़ाने के लिए कार्यकर्ताओं को उनके पास भेजना शुरू कर चुके थे। दो साल तक उद्धव पार्टी में सक्रिय रहे थे। नतीजा हुआ कार्यकर्ता उनके पास पहुंचने लगे, जिसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि उद्धव की खूब चली। उन्नीस सौ सत्तानवे में बीएससी चुनाव जब हुए तो चुनाव टिकट बंटवारे में उद्धव की जमकर चली और उद्धव के जाने वाले कार्यकर्ताओं को ज्यादा से ज्यादा टिकट दिया गया, जिसके कारण राज ठाकरे बहुत नाराज हुए थे, लेकिन तत्काल उस वक्त कुछ नहीं कर पाए थे। फिर उन्होंने शिवसेना चुनाव बाद शिवसेना ने बीएससी चुनाव जब जीत लिया तो उद्धव के फैसलों पर जीत की मुहर लग गई, जिससे राज ठाकरे निराश हो गए थे। राज किनारे होते चले गए थे।
उद्धव और शरद की राजनीति के आगे वो काफ़ी मजबूर भी महसूस करते थे। राज ठाकरे किनारे होते हुए जब चले गए तो शिवसेना ने उन्हें किनारा लगा भी दिया था। राज को जब ऐसा महसूस हुआ तब दोनों भाइयों के बीच मनमुटाव बढ़ता चला गया। NEXT9NEWS report.